आगे कोरोना की बरबादी का तमासा देखने हम भीड लगाएंगे मुँसे मुँ मिला कर बात करेंगे थोड़ी देर बक्छोदी करेंगे फिर ये मेरा भाई मुझे सिगर जिला कर देगा फिर बक्छोदी करते हैं घर चले जाओगे खाना खाओगे सो जाओगे तुम्हारी ये चूतिया बाते तुम्हारी ये मूरक था एक दिन इस देश के लोगों की मोत का तमासा ऐसे ही देखेगी कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें लोकडाउन से तुम्हें कोई फरक पढ़ने वारा नहीं है भीड में चलने की आध पड़ी है तुमको चुगली करने की आध पड़ी है तुमको पहले जंडा उठा के चुनाव की बाते करते थे पर सट्टा लगाने के लिए आइपल की बाते और अब इस कोरोना वाइरस की मीडिया वाले चिला कर बोलना है बाहर मत जाओ लेकिन तुम्हें बाहर जाना है मरो सब मरो इटली का प्रदान मंत्री हमें देखता होगा तो उसे शर्माती होगी सोचा होगा इंडिया वाले हमसे कुछ सीखेंगे लेकिन हम क्यो सीखें क्या होगा अरे कोरोना वारस तो है चोटी जी बात है हमको कैसे हो सकता है रासन भर लेता हो फिर नहीं मिलेगा तारू नहीं मिली तो मेरा क्या होगा सिग्रेट खतम हो गई है बहार जाना है मोदी साब कोरोना वारस की चेन तोड़ना चाहते हैं भारत बंद तरके लोकडाउन करके कोरोना वारस खतम करना चाहते हैं। को समझाओं की बात को। सब साले अंपर्ड जिंदा लासें। किसे जगाएंगे वो। मैं जा गया। परिवार के साथ टाइम बिता रहा हूं सुकून है। लेकिन ध्यान में रखना तुम्हारी ये लाबर हुए एक दिन तुम्हारी परिवार के लिए रहोना बन जाएगे। ये देश के डोक्टर, पुलिस वाले, सफाई करमचारी, आर्मी वाले राद दिन अपना घर छोड़के तुम्हारे लिए काम कर रहे हैं लेकिन तुम्हें क्या फरक पड़ेगा। जानता है, क्योंकि ये मुर्दो को देश है, वतन के लिए किसी को कोई हम दर्दी नहीं है, यहाँ पर वारस फैलना बहुत आसान है, मैं हिंदू, मैं मुसल्मान, मैं सिक, मैं शाहिन बाग, मैं कश्मीरी, एक मास्क तो कोई भी लगा सकता है, लेकिन पूरे हिंदुस्तान को मास्क लगाना बड़ा मुस्किल है, मैंने ओल्लाइन पढ़ाता, डवल एच्चो की वेफसाइट पर, मैं क्यों समझा रहा हूं तुमको, क्यों समझा रहा हूं, पागल हूं मैं, भूसा भरा पड़ा है मेरे दिमाग में, क्यों बाते कर रहा हैं लापर वालोगों से, हस क्यों समझा रहा हूं